नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel ShivaOnlineClasses में। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए general knowledge के 10 मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस लेकर आया हूं। ये दोस्तों सभी क्वेश्चंस अच्छे और सिलेक्टेड लेवल के हैं और आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छे क्वेश्चंस साबित होंगे। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। लेकिन दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है मेरी कि अगर अभी तक आपने हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे Channel को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। क्वेश्चन नंबर वन है, भारत देश का सबसे बड़ा बंदरगाह कौन सा है? ऑप्शंस हैं option A Visakhapatnam, option B Mumbai, option C Paradip and option D है आपका कांडला। तो भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह कौन सा है? ऑप्शन हैं आपके जो मैं आपको बता चुका हूं, और यहाँ पर जो करेक्ट आंसर है आपका वो है कांडला। भारत का सबसे बड़ा जो बंदरगाह है वो कांडला है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर टू, भारत का सबसे बड़ा मरुस्थलीय राज्य कौन सा है? ऑप्शन हैं आपके option A Maharashtra, option B Andhra Pradesh, option C Rajasthan and option D है आपका दोस्तों इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर टू का सही आंसर होगा option C Rajasthan. Question number three है, देश का सर्वश्रेष्ठ प्राकृतिक बंदरगाह कौन सा है? ऑप्शन हैं आपके option A Mumbai, option B Marmagoa, option C Chennai and option D है आपका विशाखापट्टनम। तो देश का यानी कि भारत का दोस्तों सबसे बड़ा प्राकृतिक बंदरगाह कौन सा है? क्वेश्चन नंबर थ्री का सही आंसर है option A Mumbai. Next question है क्वेश्चन नंबर फोर, भारत में सर्वाधिक मार्ग बदलने वाली नदी कौन सी है? ऑप्शन है आपके option A Narmada, option B Ganga, option C Kosi and option D है आपका इनमें से कोई नहीं। तो सर्वाधिक मार्ग बदलने वाली नदी है दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन सी कोसी नदी। क्वेश्चन नंबर फाइव है हमारा, उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को शपथ कौन दिलाता है? तो दोस्तों जो हाई कोर्ट के जज होते हैं इनके लिए शपथ कौन दिलाता है? अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में बार बार पूछा जाता रहता है, लेकिन इसमें कंफ्यूजन हो जाता है एग्जाम के टाइम पे और आप लोग गलत आंसर लगाकर आते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फाइव का सही आंसर होगा आपका ऑप्शन ए राज्यपाल। ठीक है, यहाँ पर ध्यान रखने वाली बात है जो उच्च न्यायालय मतलब हाई कोर्ट के जो जज होते हैं उनको राज्यपाल शपथ दिलाता है, और अगर सुप्रीम कोर्ट का अगर यहाँ पर कोई जज है एससी का तो उसके लिए राष्ट्रपति शपथ दिलाता है। ठीक है, याद रखने वाली बात है ये दोनों पॉइंट। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलने से पहले दोस्तों मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ चलते हैं। भारतीय संविधान का जनक किसे कहा जाता है? ऑप्शन हैं आपके, option A doctor Bhimrao Ambedkar, option B doctor Rajendra Prasad, option C Jawaharlal Nehru and option D Mahatma Gandhi को। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का सही आंसर होगा आपका option A doctor Bhimrao Ambedkar. Next question है हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन, भारतीय संविधान पूर्ण रूप से कब लागू हुआ? ऑप्शन हैं आपके, ऑप्शन ए 26 जनवरी उन्नीस सौ उनचास, ऑप्शन बी 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास, ऑप्शन सी 26 दिसंबर 1950 एंड ऑप्शन डी 26 जनवरी 1950। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का सही आंसर है ऑप्शन डी 26 जनवरी 1950। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर एट, बुलंद दरवाजा निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? ऑप्शन हैं option A Akbar, option B Jahangir, option C Sher Shah and option D होगा आपका बाबर। तो क्वेश्चन नंबर एट का सही आंसर होगा option A Akbar. Next question है क्वेश्चन नंबर नाइन, गायत्री मंत्र का सर्वप्रथम उल्लेख कहाँ मिलता है? ऑप्शन हैं उपनिषद में, ऑप्शन बी है आपका पुराणों में, ऑप्शन सी है आपका ऋग्वेद में एंड ऑप्शन डी है आपका दोस्तों इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का सही आंसर होगा ऑप्शन सी ऋग्वेद में। आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों क्वेश्चन नंबर टेन, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संस्थान का मुख्यालय कहाँ अवस्थित है? भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संस्थान यानी कि ISRO, Indian space research organisation का जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पर स्थित है? ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर टेन का सही आंसर है ऑप्शन ए बेंगलोर में। तो ये थे दोस्तों आपके दस क्वेश्चंस जो कि काफ़ी अच्छे क्वेश्चंस थे। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और अपने दोस्तों के साथ में शेयर भी करना। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय Bharat। Thank you for watching.